Hello everyone, welcome back to my channel let's learn everyone. मैं आप सभी का एक बार फिर से अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के vocabularylearninglesson में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ 12 अक्टूबर 2020 के न्यूज़पेपर से लिए गए vocabularywords. इन सभी वर्ड्स को मैंने द हिंदू से कलेक्ट किया है, साथ ही इनके सिनोनिम्स और एंटोनिम्स भी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और इन वर्ड्स को अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए मैं इनका यूसेज भी आपको बताऊंगी। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। फर्स्ट वर्ड है ऑर्गन। ऑर्गन एक नाउन है जिसका मतलब होता है संस्था, संस्थान, विभाग या संगठन। ऑर्गन का एक मतलब अंग भी होता है जो कि हमारे बॉडी या हमारे शरीर से रिलेटेड होता है। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके department, branch, organisation, bureau, agency, ministry और बॉडी। एग्जाम्पल है इसका courts are the government organs for giving justice to the people of the country. अदालतें देश के लोगों को न्याय देने के लिए सरकारी विभाग हैं या सरकारी संस्थान हैं। मतलब कोर्ट्स यानी कि अदालत जो हैं वो देश के लोगों को न्याय देने के लिए सरकार की तरफ से बनाए गए संगठन हैं। तो ऑर्गन का मतलब संस्था, संस्थान, विभाग या संगठन। नेक्स्ट वर्ड है क्रक्स। क्रक्स भी एक नाउन है जिसका मतलब होता है किसी समस्या का सबसे महत्वपूर्ण या कठिन भाग या केंद्र बिंदु या फिर सार या कह सकते हैं निचोड़ या सारांश। मतलब किसी प्रॉब्लम का जो बिल्कुल मेन पॉइंट होता है जिसकी वजह से ही पूरी प्रॉब्लम होती है उसे बोलते हैं क्रक्स। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके core, essence, heart, kernel, pith, gist, substance और मेन पॉइंट। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके ट्रिविया, इनसिग्निफिकेंस, मीनिंगलेसनेस और नथिंगनेस। ट्रिविया मतलब साधारण या मामूली बात, इनसिग्निफिकेंस, मीनिंगलेसनेस और नथिंगनेस का मतलब महत्वहीनता, जिसका कोई भी महत्व ना हो। एग्जाम्पल है इसका the crux of the matter is how to stop this from happening again. मामले का सार यह है कि इसे फिर से होने से कैसे रोका जाए। मतलब बार बार कोई प्रॉब्लम हो रही है तो केंद्र बिंदु उसका यही है कि ये प्रॉब्लम बार बार हो रही है। तो क्रक्स मतलब केंद्र बिंदु या सार। नेक्स्ट वर्ड है हीड। हीड एक वर्ब है जिसका मतलब होता है ध्यान देना, गौर करना, पालन करना या मानना। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके observe, mind, notice, regard, follow, consider और ओबे। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके इग्नोर, नेग्लेक्ट, डिसरिगार्ड, अवॉइड और ओवरलुक, मतलब ध्यान ना देना, टालना, अनदेखा करना या उपेक्षा करना। एग्जाम्पल है इसका, if you want to be healthy you should heed to the doctor's advice to exercise daily and avoid smoking. अगर तुम स्वस्थ रहना चाहते हो तो तुम्हें रोज़ाना व्यायाम करने और धूम्रपान ना करने की डॉक्टर की सलाह पर ध्यान देना चाहिए। मतलब डॉक्टर ने जो सलाह दी है रोज़ाना व्यायाम और धूम्रपान ना करने की, उस पर तुम्हें गौर करना होगा या उस बात का पालन करना होगा या मानना होगा अगर तुम स्वस्थ रहना चाहते हो। तो हीड मतलब ध्यान देना। नेक्स्ट वर्ड है सगेशस। सगेशस एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है मेधावी, बुद्धिमान, समझदार, दूरदर्शी, विवेकशील और कुशाग्र बुद्धि, मतलब कि जिसका दिमाग बहुत तेज होता है, जिसे हम बोलते हैं शार्प माइंड। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके wise, intelligent, brilliant, sensible, prudent, sharp और नॉलेजेबल। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके फूलिश, डम्ब, स्टूपिड, अनवाइज और स्ली, मतलब मूर्ख, बुद्धिहीन या नासमझ। एग्जाम्पल है इसका, he is a sagacious student who has the great ability to learn things very easily. मतलब वह एक मेधावी छात्र है जिसके पास चीज़ों को बहुत ही आसानी से सीखने की महान क्षमता है। तो सगेशस मतलब मेधावी या बुद्धिमान। नेक्स्ट वर्ड है वेनिमस। वेनिमस एक एडजेक्टिव है जिसके दो मतलब होते हैं। फर्स्ट मीनिंग इसका होता है विषैला या जहरीला, कोई जानवर या कोई इंसेक्ट वगैरह जो जहरीले होते हैं उनके लिए हम वेनिमस वर्ड का यूज़ करते हैं। सेकंड इसका मीनिंग होता है द्वेषी, कटु, तीखा या विद्वेषपूर्ण, मतलब कि दुश्मनी या बहुत ज़्यादा गुस्से से भरी हुई कोई चीज़। एग्जाम्पल से आपको अच्छे से समझ में आएगा, आगे समझाती हूँ इसका एग्जाम्पल। पहले इसके सिनोनिम्स देख लेते हैं। तो फर्स्ट मीनिंग से इसके सिनोनिम्स हैं पॉइजनस, टॉक्सिक, विरोज और थानाटॉइड, मतलब जहरीला या विषैला। सेकंड मीनिंग से इसके सिनोनिम वर्ड्स हैं विशस, स्पाइटफुल, मैलेवोलेंट, बिटर और रिजेंटफुल, मतलब द्वेषी, कटु, तीखा या विद्वेषपूर्ण। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके जो कि इसके फर्स्ट मीनिंग के लिए हैं, वो हैं non poisonous, non toxic, innocuous और सेफ, मतलब जिसमें जहर ना हो या अहानिकर या सुरक्षित। नॉन पॉइजनस और नॉन टॉक्सिक मतलब जिसमें जहर ना हो, इनोक्यूअस मतलब अहानिकर और सेफ मतलब सुरक्षित।
दूसरे इसके मीनिंग से जो एंटोनिम वर्ड्स हैं वो हैं फ्रेंडली, अफेक्शनेट, लविंग और नाइस। फ्रेंडली मतलब दोस्तीपूर्ण या दोस्ती से भरा हुआ, अफेक्शनेट और लविंग मतलब स्नेही या प्रेमपूर्ण और नाइस मतलब अच्छा। एग्जाम्पल्स हैं इसके, there are a lot of venomous snakes around the campus. परिसर के चारों तरफ बहुत सारे जहरीले सांप हैं। ये तो फर्स्ट मीनिंग से एग्जाम्पल हो गया। सेकंड मीनिंग से जो एग्जाम्पल है वो है she gave a venomous glance at her opponents. उसने अपने प्रतिद्वंदियों पर एक तीखी नज़र डाली, मतलब एक गुस्से वाली या दुश्मनी वाली नज़र डाली। नेक्स्ट वर्ड है इंसेंडियरी। इंसेंडियरी भी एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है दाहक, उत्तेजक, विद्रोहात्मक, आग लगाऊ या भड़काऊ। कोई ऐसी बात या कोई ऐसा पर्सन या कुछ भी ऐसी चीज़ जिससे लड़ाई झगड़ा हो जाए या दंगा हो जाए या विद्रोहात्मक जो एटमॉस्फेयर होता है वो हो जाए। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके इन्फ्लेमेटरी, प्रोवोकेटिव, स्ट्रिंग, इंसरेक्शनरी और अग्रेसिव। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके प्रोपिशिएटरी, आयरेनिक, पीसेबल और कंसिलिएटरी, मतलब शांत करने वाला, शांतिप्रिय या मैत्रीपूर्ण। प्रोपिटिएटरी, आयरेनिक और पीसेबल मतलब शांत करने वाला या शांतिप्रिय और कॉन्सिलिएटरी मतलब मैत्रीपूर्ण। एग्जाम्पल है इसका the law to tackle incendiary content and hate speech that provokes violence are already in place. हिंसा भड़काने वाली भड़काऊ विषय वस्तु और घृणापूर्ण भाषा से निपटने के लिए कानून पहले से ही लागू हैं। मतलब लड़ाई झगड़ा करवाने वाला या हिंसा भड़काने वाला जो भी कंटेंट या नफरत फैलाने वाली भाषा के लिए पहले से ही कानून लागू हैं। नेक्स्ट वर्ड है फ्लैग। फ्लैग जो कि एक वर्ब है जिसका मतलब होता है थक जाना, कमज़ोर होना, ढीला पड़ जाना, मंद होना, निरुत्साह होना या मुरझा जाना। अब आपके माइंड में आ रहा होगा फ्लैग का मतलब तो झंडा होता है। बिल्कुल सही है, फ्लैग का मतलब झंडा होता है, लेकिन एज अ नाउन फ्लैग का मतलब झंडा होता है, लेकिन एज अ वर्ब इसका मतलब होता है थक जाना या मुरझा जाना, मतलब कि किसी काम से थकने की वजह से कमज़ोर पड़ जाना, जिसको हम बोलते हैं कि मुरझा जाना। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके tire, weaken, languish, wilt, droop, abate और विदर। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके रैली, स्ट्रेंथन, ब्लूम, फ्लोरिश और हील मतलब रैली मतलब संभलना, स्ट्रेंथन मतलब शक्ति या ताकत बढ़ना, मतलब कि संभलना ही सेम मीनिंग हो गया। ब्लूम और फ्लोरिश मतलब फूलना, जब हम स्वस्थ होते हैं या हमारे अंदर ताकत होती है तो हम फूल जाते हैं, जिसको बोलते हैं ब्लूम या फ्लोरिश। और हील का मतलब स्वस्थ होना। एग्जाम्पल्स हैं इसके, I need a cup of coffee because after a long tired day I am beginning to flag. मुझे एक कप कॉफ़ी की ज़रूरत है क्योंकि एक लंबे थकाऊ दिन के बाद मैं कमज़ोर होने लगी हूँ। सेकंड एग्जाम्पल है you can never flag my confidence. तुम कभी मेरे आत्मविश्वास को कमज़ोर नहीं कर सकते हो। तो इस तरह से एक तो जब हम थक जाते हैं उसके लिए भी हम फ्लैग वर्ड का यूज़ करते हैं, और साथ ही हमारा जो कॉन्फिडेंस होता है या हमारी जो फीलिंग होती है उसके कम होने के बारे में जब हमें बात करनी होती है तो वहाँ पर भी हम फ्लैग वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से फ्लैग का मतलब होता है थक जाना, कमज़ोर होना, ढीला पड़ जाना, मंद होना या निरुत्साह होना या मुरझा जाना। नेक्स्ट वर्ड है स्टीप। स्टीप जो कि एक एडजेक्टिव है, इसके भी दो मतलब होते हैं। फर्स्ट मीनिंग होता है इसका अत्यधिक, ज़बरदस्त या बहुत ज़्यादा या बहुत तेज़, और सेकंड इसका मतलब होता है बहुत महंगा। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके फर्स्ट मीनिंग से एक्सेसिव, स्टीफ, एग्जॉर्बिटेंट, शार्प और रैपिड। इसके सेकंड मीनिंग से इसके सिनोनिम वर्ड्स हैं एक्सपेंसिव, कॉस्टली, डियर और प्राइसी। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके फर्स्ट मीनिंग से जो हैं कंट्रोल्ड, रिस्ट्रेंड, रिस्ट्रिक्टेड और ग्रेजुअल मतलब नियंत्रित या धीरे। ग्रेजुअल मतलब धीरे, बाकी सभी वर्ड्स का मतलब है नियंत्रित। सेकंड मीनिंग से एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके cheap, inexpensive, uncostly, affordable. Cheap, inexpensive और अनकॉस्टली मतलब सस्ता, और अफोर्डेबल का मतलब होता है वहन करने योग्य, जिसको हम अफोर्ड कर सकते हैं। एग्जाम्पल्स हैं इसके। फर्स्ट एग्जाम्पल है as soon as there will be a steep decline in automobile prices I will purchase a new car. जैसे ही ऑटोमोबाइल की कीमतों में भारी गिरावट होगी मैं एक नई कार खरीदूंगा। भारी गिरावट मतलब बहुत ज़्यादा गिरावट होगी, अब अत्यधिक या ज़बरदस्त गिरावट होगी। सेकंड एग्जाम्पल है इसका I can't afford the steep rates at this restaurant so I will eat dinner somewhere else. मैं इस रेस्तरां में महंगी दरों को वहन नहीं कर सकता, इसलिए कहीं और खाना खाऊंगा। मतलब यहाँ की जो हाई प्राइसेस हैं या स्टीप रेट्स हैं उन्हें मैं अफोर्ड नहीं कर सकता हूँ, इसलिए मैं कहीं और खाना खाऊंगा। तो स्टीप का मतलब अत्यधिक, ज़बरदस्त, बहुत ज़्यादा या तेज़ और बहुत महंगा।